Hello students, welcome back. Previous video में हमने class6 का chapter number 13 that is fun with magnet start कर दिया था। उसके हमने कुछ टॉपिक्स पढ़ लिए थे कि मैग्नेट क्या होता है, magnetic materials, non magnetic materials क्या होते हैं और पोल्स ऑफ मैग्नेट कौन-कौन से होते हैं और उनके डायरेक्शन हम कैसे निकाल सकते हैं, ये सब हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया था। आज के इस वीडियो में हम आगे का पढ़ेंगे। किसी भी जगह पर हम अगर मान लीजिए फंस जाए तो हम डायरेक्शन फाइंड करने के लिए कंपास का यूज़ करते हैं। कंपास क्या होता है? एक इस तरीके से राउंड बॉक्स होता है जिसके ऊपर एक ग्लास कवरिंग होती है और इसमें एक मैग्नेटिक निडल होती है। ये जो निडल है ये मैग्नेटिक निडल होती है जो कि इसके अंदर फ्रीली रोटेट कर सकती है, कहीं भी इस सर्कुलर में कहीं भी रोटेट कर सकती है फ्रीली। और ये जो निडल है ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन की ओर पॉइंट करती है। मतलब ये जो निडल है ये हमेशा नॉर्थ और साउथ पोल की ओर डायरेक्ट करेगी। तो इसमें ये जो रेड वाला पार्ट है ये डायरेक्ट करेगा नॉर्थ को और जो उसका अपोजिट एंड होगा वो डायरेक्ट करेगा साउथ पोल को। ठीक है, इस निडल को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि कौन सा नॉर्थ पोल है कौन सा साउथ पोल है, इसीलिए इसमें नॉर्थ पोल जो भी रहेगा उस वाली साइड को पेंट कर दिया जाएगा किसी अलग कलर से। ठीक है, तो ये जो पेंटेड साइड रहेगी ये हमेशा नॉर्थ पोल को ही बताएगी और जो अपोजिट रहेगा वो साउथ पोल को बताएगा। तो इससे हमें पता चल जाता है कि हम नॉर्थ साइड कौन सी है और साउथ साइड कौन सी है। ठीक है, हम अपने खुद का मैग्नेट भी बना सकते हैं। उसके लिए हमें क्या लगेगा, कोई भी एक आयरन के रॉड ले लेनी है, ठीक है, और एक बार मैग्नेट लेना है। बार मैग्नेट या फिर कोई सा भी मैग्नेट ले सकते हैं, कोई सा भी शेप का ले सकते हैं। और क्या करना है, place one of its pole on edge of the iron rod. जो भी मैग्नेट का एंड है, मान लीजिए हमने नॉर्थ पोल लिया है, तो वो जो नॉर्थ पोल है मैग्नेट का उसे आयरन रॉड के एक एंड पर रखना है। मान लीजिए हमारी उंगली एक बार मैग्नेट है और ये उसका नॉर्थ पोल है और ये एक आयरन बार है, तो मैं आयरन बार के ऊपर नॉर्थ एंड को रखूंगी, आयरन बार के इस एंड पर नॉर्थ पोल रखूंगी इस बार मैग्नेट का, और उसे इस तरीके से रब करते हुए इस एंड तक ले आऊँगी। मतलब ये वाले एंड से ये वाले एंड पर लाना है और इस बार मैग्नेट को लिफ्ट नहीं करना है। यहाँ से यहाँ तक लाने में उसे उठाना नहीं है। इस तरीके से लाना है यहाँ तक और फिर उठाकर ऐसे ही ले जाना है। ये एंड को ही यहाँ पर प्लेस करना है और वापस से ये इस तरीके से इस एंड पर लाना है। इस एक्टिविटी को रिपीट करना है इसी तरीके से थर्टी टू फोर्टी टाइम्स जब तक कि ये जो बार है आयरन का, ये मैग्नेटाइज नहीं हो जाता है। मैग्नेटाइज नहीं हो जाता है मतलब कि जो भी आयरन फिलिंग्स है, वो इस आयरन रॉड से अट्रैक्ट नहीं होने लगती, तब तक हमें ऐसे बार मैग्नेट को इस पर रब करते रहना है कंटिन्यूसली, ठीक है? तो कुछ टाइम बाद देखेंगे कि जो आयरन फिलिंग्स है वो इस आयरन रॉड से अट्रैक्ट होने लगेगी। तो वो जो आयरन बार है वो एक तरह से मैग्नेट बन चुकी है। तो हम कहेंगे कि जो आयरन रॉड है वो क्या हो गई है? मैग्नेटाइज हो गई है, ठीक है? तो इस तरीके से एक आयरन बार को भी एक मैग्नेट बनाया जा सकता है। अब एक एक्टिविटी देख लेते हैं। इस एक्टिविटी के थ्रू हम एक कंपास बना सकते हैं। कैसे? देखते हैं। एक होममेड कंपास कैसे बनाया जाता है। एक मैग्नेटाइज निडल लेनी है। मैग्नेटाइज निडल कैसे बनाई जा सकती है? किसी भी निडल को मैग्नेट की हेल्प से इस तरीके से एक पोल को उस पर रब करते हुए उसे मैग्नेटाइज किया जा सकता है। और उस मैग्नेटाइज निडल को एक वुडन कॉर्क पर फिट कर देना है एकदम सेंटर में, ठीक है? मान लीजिए ये एक वुडन कॉर्क है, उसके एकदम सेंटर पे इस निडल को इंसर्ट कर दिया है। इसका ये एंड नॉर्थ पोल है और ये वाला साउथ पोल है। अब इस वुडन कॉर्क को एक बाउल में रखना है जिसमें वाटर फिल्ड हो, ठीक है? ये लेवल रहेगा वाटर का बस यहाँ तक।
ये ध्यान रखना कि ये जो निडल है, ये वाटर से टच नहीं होनी चाहिए। ये जो वुडन कॉर्क है, ये फ्लोट करेगा इस वाटर के ऊपर। तो ये निडल हमेशा वाटर के ऊपर ही रहेगी। इसे फ्लोट होने देना है तब तक जब तक कि ये रेस्ट पर नहीं आ जाता, ये अपना मूवमेंट बंद नहीं कर देता, तब तक कि इसको हाथ नहीं लगाना है, ठीक है? और देखा जाएगा कि ये जिस पोजीशन पे रेस्ट करेगा, वो साउथ और नॉर्थ पोल की ओर डायरेक्ट करेगी। मतलब कि ये जो साउथ पोल है, इस मैग्नेटाइज्ड निडल का, ये जिस भी डायरेक्शन में, मान लीजिए ये इस डायरेक्शन में हुआ, इस डायरेक्शन में हुआ, इस डायरेक्शन में किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है, कहीं भी रुक सकता है। तो ये जिस भी डायरेक्शन में रुकेगा, मान लीजिए इस डायरेक्शन में रुका है तो ये वाला एंड हो जाएगा साउथ पोल और इसके अपोजिट हो जाएगा नॉर्थ पोल। ठीक है? तो ये इस एक्टिविटी में है कि एक मैग्नेटाइज निडल और कॉर्क की हेल्प से हम एक कंपास बना सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं attraction and repulsion between magnets. Attraction और रिपल्शन क्या होता है magnets में? अट्रैक्शन क्या होता है कि कोई भी magnets दो ले लिए हैं, वो अट्रैक्ट करे मतलब आपस में एक दूसरे को खींचे अपनी ओर अट्रैक्ट करके ऐसे चिपक जाए। रिपल्शन मतलब एक दूसरे से वो दूर जाए, उसे कहेंगे रिपल्शन, और अट्रैक्शन मतलब एक दूसरे के पास आए वो। ठीक है? तो magnets में क्या होता है कि जो अनलाइक पोल्स हैं, यानी मान लीजिए दो मैग्नेट लिए हैं, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल हो गया, और इस मैग्नेट का ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल हो गया। तो ये अनलाइक पोल्स कौन से होंगे? ये साउथ पोल इस मैग्नेट का और नॉर्थ पोल इस मैग्नेट का, ये दोनों क्या होंगे? अनलाइक पोल्स। ठीक है? तो ये दोनों क्या करेंगे? एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, एक दूसरे को अपनी ओर खींचेंगे। लेकिन अगर दोनों ही सेम पोल हैं, मान लीजिए इधर ये हमने इसको रोटेट कर दिया, फ्लिप कर दिया, तो ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल इधर, तो ये दोनों क्या हो गए? सेम पोल हो गए, दोनों लाइक पोल्स हैं। तो ये क्या करेंगे? एक दूसरे को रिपल करेंगे, मतलब एक दूसरे से दूर जाएँगे। ठीक है? तो यही होती है अट्रैक्शन और रिपल्शन प्रॉपर्टीज मैग्नेट की, कि दो अपोजिट पोल्स हैं तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, लेकिन दो सिमिलर पोल्स एक दूसरे को रिपल करेंगे। ठीक है? यही लिखा है इसमें कि unlike poles attract each other, that is north pole and south pole of two magnets attract each other and like poles repel each other. ठीक है? नॉर्थ पोल फ़र्स्ट मैग्नेट का और नॉर्थ पोल सेकेंड मैग्नेट का रिपल करेंगे एक दूसरे को।
ये दो magnets है मेरे पास, ठीक है? इनके ये जो भी पोल्स अट्रैक्ट करेंगे वो आपस में चिपक जाएँगे। ये देखिए तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ये वाला जो पोल है इस मैग्नेट का, वो और ये वाला पोल डिफरेंट है, दोनों अनलाइक पोल्स है, इसीलिए ये क्या हो गए, चिपक गए एक दूसरे से। ये दोनों अपोजिट पोल्स है, इनमें से एक कोई सा एंड साउथ है और एक नॉर्थ पोल है। ठीक है, अभी देखिए ये अट्रैक्ट हो रहे हैं, लेकिन अगर मैं इनमें से एक को रोटेट कर दूँ तो अब ये क्या हो गए, दोनों ही अपोजिट पोल्स के हो गए, तो ये एक दूसरे से दूर भगेंगे। ये देखिए ये स्टिक नहीं हो रही है, एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये क्या शो करता है कि जो दो अपोजिट पोल्स है वो अट्रैक्ट करेंगे, लेकिन सिमिलर पोल्स रिपेल करेंगे।
देखिए दोनों सिमिलर पोल्स थे, इसलिए मैग्नेट रोटेट हो गया और उसने अपना पोल चेंज करके स्टिक हो गया इससे।
इन magnets को बहुत ही सावधानी से हैंडल करना चाहिए, नहीं तो ये अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज लूज कर सकते हैं। किस तरीके से लूज कर सकते हैं? एक तो हीटिंग से, इन्हें अगर गर्म किया जाए तो ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज लूज कर सकते हैं। दूसरा कि अगर किसी हाइट से, बहुत ज़्यादा हाइट से इन्हें गिराया जाए तब भी इनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कम हो सकती है। या फिर किसी हैमर के थ्रू इन्हें पीटा जाए तब भी क्या होगा, इनके जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है वो ख़त्म हो जाएगी। इन्हें हमेशा पेयर्स में रखना चाहिए, ठीक है। दो अनलाइक पोल्स यानी नॉर्थ और साउथ पोल दो magnets के सेम साइड पे होना चाहिए। जैसे मान लीजिए ये दो बार मैग्नेट है तो इनकी ये दो पोल अपोजिट होना चाहिए, एक नॉर्थ होना चाहिए, एक साउथ पोल होना चाहिए, और बीच में इनके कोई भी वुडन ब्लॉक रखना चाहिए, ठीक है। इस तरह से इनको संभाल के रखना चाहिए। तो यहाँ पर ये चैप्टर एंड होता है। अगले वीडियो में इसकी एक्सरसाइज कर लेंगे। Thank you so much for watching.